नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है कबीर और आज हम सुनने वाले हैं Rich Dad Poor Dad by Robert Kiyosaki. ये तो अगर आपने पार्ट वन नहीं देखा है तो प्लीज़ जाके उसे देख लीजिएगा, वरना आपको पार्ट टू समझ नहीं आएगा। चलिए शुरू करते हैं आज का पार्ट। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं Asset से। Asset मान लीजिए एक मिडिल क्लास फैमिली का आदमी है और वो जो है एक घर खरीदता है तो वो उसको क्या मानेगा? Asset. अब ये जो वो मिडिल क्लास आदमी है वो Asset मान रहा है, वो गलत है। वो एक्चुअली एक लाइबिलिटी है। आप सोच रहे होंगे लाइबिलिटी कैसे है? लाइबिलिटी इस ऐसे है कि मान लीजिए अब अगर हमने घर खरीदा है तो उसमें सीलन आएगी, हमें पेंट करवाना पड़ेगा, घर में फर्नीचर लगवाना पड़ेगा, वरना घर खाली खाली लगेगा, राइट? तो वो उस घर को चलाने में हमें खर्चे लगेंगे बहुत सारे, ठीक है? तो खर्चे लगेंगे तो और हमें मेहनत करनी पड़ेगी, तो इसलिए वो हमारे लिए एक लाइबिलिटी है, क्योंकि हम उसमें हमारे पैसे, हमें उसमें कोई प्रॉफिट नहीं हो रहा है। तो चलिए अब हम बात करते हैं Asset के बारे में। अब एस घर तो एक Asset है नहीं, तो आपने ये भी ज़रूर सोचा होगा कि अगर घर Asset नहीं है तो प्लॉट भी नहीं है। नहीं, प्लॉट एक Asset है। प्लॉट Asset कैसे है? मान लीजिए आपने एक प्लॉट लिया एक सोसाइटी में 2010 का 10 लाख रुपए का, ठीक है। वो जो कॉलोनी है हाईवे के पास है, उसमें सब चीज़ें हैं जो आपको चाहिए और प्लॉट भी मतलब सस्ता सही है, 10 लाख का आपने ख़रीद लिया। आज 2022 है और आप उस प्लॉट की कीमत चेक करते हो और आप हैरान हो जाते हो कि उस प्लॉट की जो वैल्यू है वो आज लगभग 40 लाख के अराउंड या मतलब डिपेंड करता है उस कॉलोनी के डेवलपमेंट में। जितना ज़्यादा वो कॉलोनी डेवलप करेगी उतना ही ज़्यादा प्राइस बढ़ेगा उस प्लॉट का। तो जब प्लॉट का प्राइस बढ़ जाएगा तो आपने मान लो 10 लाख की का ख़रीदा और वो 40 लाख का हो गया, तो 30 लाख का आपको इसमें मुनाफा हो गया, ठीक है, राइट। अब हम बात तो प्लॉट एक Investment है और वो जो घर है वो Investment नहीं है। तो अब हम बात करते हैं कि जो मिडिल क्लास आदमी है वो जब भी मतलब उसे जैसे मन का उसको अच्छी सैलरी आने लगती है तो वो अपने सारे शौक पूरे करता है। जबकि जो आ, और वो जो है फिर मिडिल क्लास आदमी मानता है कि वो एक लग्जरी लाइफ जी रहा है तो एक्चुअली वो लग्जरी लाइफ नहीं है, वो और लालच करेगा और और उसे मेहनत करनी पड़ेगी और फिर वो एक लग्जरी लाइफ नहीं है, बस वो भागम भाग है, भगदड़ मची हुई है पैसे के पीछे मान लीजिए, ये है, मान लीजिए। अब जो अमीर लोग हैं वो पहले पैसे कमाते हैं और जल्दी से अपने सारे वो नहीं कर लेते कि जैसे मान लो उन्होंने दस करोड़ कमाए, वो सारे अपने शौक पूरे कर लेंगे, नहीं। तो वो सेव करते हैं ताकि बुरे टाइम में भी, बुरे टाइम में भी जो पैसा है वो उनको हेल्प कर सके, जिससे कि उन्हें कोई परेशानियाँ ना आए और वो अपनी शौक तभी पूरे करते हैं। मान लो उनके एक्सपेंसेस हैं एक करोड़ और उनके उनकी अर्निंग है टेन करोड़ तो भी वो जो है दो तीन करोड़ सोच समझ के लगाते हैं ताकि जो है उनके पास पैसा सेव होते रहे। और जो मिडिल क्लास आदमी है वो उसके एक्सपेंसेस है मान लो पचास हज़ार हर तीन छः महीनों के, ठीक है। और उसकी छः महीनों की सैलरी है तीन चार लाख हो तो वो अपने शौक पूरे कर लेगा और फिर वो सेव नहीं करेगा पैसे और फिर वो वैसे ही भगदड़ में पीछ जैसे सब सारी भीड़ भागती है ना पैसे के पीछे, वैसे वो भी भागने लग जाएगा दू मतलब मैं और ज़्यादा मेहनत करेगा ताकि, क्योंकि उसे और लालच हो जाएगा। तो जो अब हम मान लेते हैं कि जो Rich होते हैं उन्हें भी लग्जरी लाइफ जीना जीते हो। अब वो जीते कब हैं? जब उनके पास जो पैसे सफिशिएंट लगते हैं उन्हें। जैसे मान लो उनके एक्सपेंसेस मैंने बताया आपको एक करोड़ है अर्निंग दस करोड़ है तो वो दो तीन करोड़ सोच समझ के लगाएँगे अपनी लग्जूरियस लाइफ को जीने में, जिससे कि वो जो है उनके पैसे बाकी बचे हुए सेव हो जाएँ। तो अब हम बात करने वाले हैं Tax के बारे में। Tax पहले इंग्लैंड और अमेरिका में नहीं लगाया जाता था, कोई वॉर हो गया सडनली तो Tax चार्ज किया जाता था, पर वैसे नहीं यूज़ किया जाता था। फिर जो है अठारह अठारह सौ के टाइम पे जो है इंग्लैंड में वो, इंग्लैंड में Tax लगना शुरू हो गया और फिर 1900 में अमेरिका में भी Tax लगना शुरू हो गया। पहले तो Tax सिर्फ़ अमीर लोगों पे लगता था, पर फिर जो अमीर लोग हैं वो सोचने लगे कि ये जो Tax है ये अमीरों के लिए तो बहुत ज़्यादा गंदी चीज़ है और जो गरीबों, गरीब और मिडिल क्लास लोग हैं उनके तो फ़ायदे हैं। इससे फिर उस के बाद जो लोग Tax के जो विरोधी थे, फिर उनके कारण से सब पे Tax लगने लग गया, चाहे वो गरीब हो, चाहे वो मिडिल क्लास, चाहे अमीर। तो उसके बाद सब लोग लोगों ने Tax को एक्सेप्ट कर लिया। हम अब जो है, जो Robert कियोसाकी हैं, उन्होंने अपने स्कूल में बहुत सुना था रॉबिन हुड के बारे में। तो जो है, उनके क्लास में बताया जाता था, जो रॉबिन हुड है, वो अमीरों से पैसे लूट के गरीबों में बांट देता था। उन बाकी लोगों में तो गरीब लोगों में और बाकी लोगों की नज़रों में तो रॉबिन हुड का काफ़ी अच्छे थे, पर Robert के, Robert और माइक के जो Rich dad थे, उनके नज़रों में वो एक बदमाश थे। तो अभी तो काफ़ी टाइम हो गया रॉबिन हुड को गुजरे हुए, पर रॉबिन हुड के जो फैंस हैं वो अभी भी ज़िंदा हैं ज़िंदा हैं। सर आपने लोगों को ये कहते हुए ज़रूर सुना होगा कि वो जैसे उनके पास पैसे आते हैं वो गाड़ी खरीद लेते हैं। तो जो है Robert कियोसाकी जो थे उन्होंने वो चार साल लगाए थे अपने जो पैसे इकट्ठे करने में उनके अपार्टमेंट से, और फिर जाके उन्होंने बाज़ार से एक महँगी कार खरीदी। तो हमें ये पता चलता है कि one penny saving is one penny earning, और हमें शौक स्टार्टिंग ही जो है पूरे नहीं करने चाहिए। पहले हमें एक्सपेंसेस हमारे ख़त्म होंगे, फिर हमें सेविंग करनी चाहिए, फिर उसके बाद हमें कुछ जो पैसे बचे उससे हमें सोच समझ के हमारे जो है शौक पूरे करने चाहिए, वरना जो है हम भी जो Robert कियोसाकी के Poor dad थे उनकी तरह बन जाएँगे। धन्यवाद, मिलते हैं आ, अगली बार। Bye bye.